ना तो धूप दिखाने की ज़रूरत है और ना ही घंटों की मेहनत। झटपट से बनाइए लाल mirchi ka achar. ठंडी के मौसम में ना पराठे के साथ में lal mirchi ka achar बहुत ही टेस्टी लगता है और ये इतना जल्दी बनके तैयार हो जाता है ना, सभी बहुत ही पसंद करेंगे। और ये mirch ka achar बहुत ही चटपटा बनता है। एक बार बनाइए और पूरे साल भर खाइए। आप एक साल के लिए आराम से स्टोर करके रख सकते हैं और इसको बनाना बहुत ही आसान है। एक बरनी में भर के इसको रखिए, खराब बिल्कुल भी नहीं होगा। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। आप सभी का स्वागत है cg kitchen with Jharna में। यहाँ पे एक किलो लाल मिर्च ली हूँ। ना तो ये बहुत ज़्यादा मोटा है और ना ही पतला है, मीडियम साइज का है ये मिर्ची। तो यहाँ पे मैं जो हरा वाला डंठल रहता है ना, उसको अलग कर देती हूँ। आप इसके सहित भी अचार डाल सकते हैं, लेकिन मैं अलग कर देती हूँ। अब ऊपर के थोड़े से भाग को छोड़ के कट लगा देना है। पूरा इसमें चीरा नहीं लगाएंगे, इसके डंठल को अलग करेंगे, ऊपर के थोड़े से भाग को छोड़ेंगे, फिर नीचे से चीरा लगा देंगे। बस ऐसे ही पूरे को कर लेंगे। अब यहाँ पे मैं गैस में एक पैन चढ़ाई हूँ। अब यहाँ पे तीन चम्मच जीरा डाल रही हूँ। कोई भी साइज के चम्मच में नाप के बनाइएगा, मैं मीडियम साइज के चम्मच में नाप के डाल रही हूँ। अब उसी चम्मच में नाप के चार चम्मच साबुत वाला धनिया, जो सूखा धनिया आता है साबुत वाला, उसको डाल लेना है। उसके बाद यहाँ पे डालेंगे पाँच चम्मच सौंफ, जो मोटा सौंफ आता है ना अचार में डालते हैं, उसको डाल लेना है। और गैस को अभी मैं चालू नहीं की हूँ, सभी चीज़ों को डाल लेंगे, उसके बाद गैस को चालू करेंगे। आधा चम्मच मेथी दाना, सिर्फ आधा चम्मच ही डालना है। अब मैं गैस को ऑन कर देती हूँ। अब आंच को बहुत ही कम में रखेंगे, गैस के फ्लेम को ना कम में ही रख के हल्का हल्का भूनते जाएंगे। इसका कलर थोड़ा चेंज हो जाएगा और खुशबू आने लगती है, तब तक इसको चम्मच चलाते हुए भून लेना है। और आप चैनल में पहली बार आए हैं ना, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए, वीडियो को लाइक करिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलिएगा। तो यहाँ पे लगभग दो मिनट हो चुका है, कलर भी चेंज हो गया है और ये भून चुका है। दूसरे बर्तन में पलट लेती हूँ और ठंडा कर लेते हैं। अब यहाँ पे मैं पीली वाली राई दाल डालूंगी, जो पीली वाली सरसों आती है ना, उसी की ये दाल है। बहुत बारीक है तो इसको हम नहीं पीसेंगे, बस ऐसे ही डाल देंगे। तो यहाँ पे मैं पाँच चम्मच डाल रही हूँ, पाँच से छः चम्मच है। अब एक चम्मच कलौंजी का बीज डाल रही हूँ। कलौंजी डालने से बहुत ही टेस्टी बनता है अचार। तो गैस के फ्लेम को कम में ही रखेंगे, हल्का हल्का इसको भी भूनते जाएंगे। और एक चीज़ का ध्यान रखना है कि।
राई के दाल को और कलौंजी को हम नहीं पीसेंगे, क्योंकि कलौंजी को पीस दोगे ना तो कड़वाहट आ जाता है अचार में, इसीलिए कलौंजी को नहीं पीसा जाता है। तो यहाँ पे कलर चेंज हो चुका है, इसको भी पलट लेती हूँ। अब यहाँ पे मैं सरसों तेल को गरम कर लेती हूँ। तो बड़े साइज के कटोरी में ना एक कटोरी सरसों का तेल ली हूँ। पूरा तेल नहीं आ रहा है तो मैं दो बार करके गरम कर लूंगी। अब यहाँ पे मैं गैस को चालू कर दी हूँ। अच्छे से धुआं के निकलते तक हम तेल को गरम करेंगे। सरसों का तेल है, देखिए बहुत अच्छे से धुआं निकल गया है ना। तो अब इसको मैं दूसरे बर्तन में पलट लेती हूँ। अब जो तेल बच गया है उसको फिर से धुआं निकलते तक गरम कर लेंगे और गरम करने के बाद ना इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। अब यहाँ पे जो धनिया और जीरा ये सब मैं भुनी थी ना, वो अच्छे से ठंडा हो चुका है। तो अब मिक्सी के जार में डाल के इसको दरदरा पीस लेंगे। एकदम दरदरा पीसना है, हल्का हल्का मिक्सी को चलाते जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए अच्छे से दरदरा पीस चुका है ये, एकदम बारीक बिल्कुल भी नहीं करेंगे। मिक्सी को चलाएंगे, फिर रोकेंगे, फिर चलाएंगे, ऐसे पीसते जाएंगे। अब जो राई दाल है, कलौंजी है, उसको भी पूरा डाल दी हूँ मैं यहाँ पे। अब यहाँ पे कुछ मसाला डालेंगे। तो दो चम्मच सफ़ेद वाला नमक, मैं एक ही चम्मच से सभी चीज़ों को नाप रही हूँ, आपको बहुत ही आसानी जाएगा बनाने में। एक चम्मच काला नमक, काला नमक डालने से बहुत ही टेस्टी बनता है अचार। अब दो चम्मच अमचूर पाउडर, अमचूर पाउडर मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाता है। आधा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच हींग डाल देंगे। हींग डालने से ना बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है अचार में। तो सभी चीज़ों को अब हम मिक्स कर देते हैं। अब यहाँ पे मैं दो नींबू ली हूँ मीडियम साइज के, दोनों नींबू का रस निकाल दूंगी, फिर उसके बाद मसाले में डाल देना है। तो दो नींबू के रस को मैं पूरा डाल दी हूँ। इसके बाद अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे, अच्छे से मिलाते जाएंगे तो नींबू का रस पूरे मसाला में चले जाए। अब जो तेल को हम ठंडा किए हैं ना, उसको पाँच चम्मच डाल रही हूँ मैं। ध्यान रखना है कि गरम तेल को बिल्कुल भी नहीं डालेंगे, ठंडा करने के बाद ही डालना है। तो पाँच चम्मच तेल डाली हूँ सरसों का। तो देखिए मसाला गीला गीला हो गया है ना, तो ये बहुत ही आसानी से मिर्ची में भरते बनेगा। अब यहाँ पे मैं मिर्च में मसाला को भर लेती हूँ। एकदम भर भर के डालेंगे मसाला को, खाली बिल्कुल भी नहीं डालना है। पूरे मिर्ची के अंदर में मसाला अच्छे से भरा जाए वैसे ही हम इसको पूरा पैक डालते जाएंगे। मसाला की कमी बिल्कुल भी ना करिएगा मिर्च में। अब एक हो चुका है, अब दूसरे में भी मैं पूरे मसाला को भर देती हूँ।
अब ऐसे ही पूरी मिर्ची में मैं मसाला को भर लूँगी। तो यहाँ पे देखिए पूरे मिर्च में मसाला बहुत अच्छे से डल चुका है। तो अब यहाँ पे मैं एक कांच की बरनी ले ली हूँ, इसमें जितना मिर्च आएगा ना उतने को पूरा डाल दूंगी। और इसी साइज की एक और बरनी है, उसमें मैं बाकी जो मिर्च है उसको डाल लूँगी। आप बड़े साइज की बरनी में भी मिर्च को डाल सकते हैं। तो यहाँ पे तेल अच्छे से ठंडा हो चुका है ना, उसमें एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डालूंगी। ये कश्मीरी लाल मिर्च है, इससे बहुत ही अच्छा कलर आता है अचार में, तो ज़रूर डालिएगा। और तीखा बिल्कुल भी नहीं रहता है, बहुत कम रहता है तीखा। तो यहाँ पे मैं आधा तेल को डालूंगी, क्योंकि जो आधा मिर्च का अ, अचार बचा है ना दूसरे बरनी में डालूंगी, उसके लिए आधा तेल को बचा ली हूँ। अब थोड़ा सा हम हिला लेंगे, अलट पलट लेंगे तो तेल पूरे मिर्च में आ जाएगा। देखिए बिल्कुल भी ज़्यादा ऑयली नहीं है ये अचार, ना ही हम तेल में डुबा के रखे हैं। थोड़े से तेल में ये अचार बनके तैयार हो जाता है। देखिए मैं निकाल के दिखला रही हूँ, ऐसी दो बरनी बनके तैयार हुई है अचार की। बहुत ज़्यादा टेस्टी रहती है, आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको बहुत ही पसंद आएगा। वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को शेयर करिए और यूं ही बने रहिए। वीडियो देखने के लिए thank you.